अगर आप टारो अकल्ट में अपना करियर बिनाना चाहते हैं, या पिर अदरवाइस भी इंट्रेस्टेड हैं, आप सीखना चाहते हैं, we have a tarot certification course, जिसमें A to Z about tarot आपको सीखने को मिलेगा, और अपनी इस जर्णी को कैसे आप फर्दर लेकर जा सकते हैं, ये भी इसमें का व नीचे description box में मिल जाएगा, और अगर आप चाहें तो directly हमें call करके भी अपने सवालों के जवाब जान सकते हैं, in fact मैं कहूंगी कि अभी अगर आप नहीं भी सीखने के मूर में हैं, आपका occult में tarot में interest है, तो जरूर आपको free webinar जोइन करना चाहिए, क्योंकि बहुत सारे आ आपकी tarot ratings है, tarot predictions है, और इस वीडियो में सभी signs के साथ ताहिक राशी फल है, नीचे description box में आपकी राशी के सामने time stamp है, आप उस पे click करेंगे तो directly आपकी reading आजाएगी, और बहुत सारे लोगों का सवाल होता है कि माम इस reading को हम किस sign के हिसाब से देखें, तो tarot reading को आप कि सी भी sign के हिसाब से देख सकते हैं, फिर चाहिए हो आपका लगन हो, नाम के हिसाब से राशी हो, आपका moon sign हो या फिर आपका sun sign हो, तो चलिए जी शुरू करते हैं coming week का साथ राशी फल, तो चलिए एरीज आप लोगों के लिए देखें कि coming week क्या लेकर आ रहा है, क्या energies हैं तो professional front के लिए आप लोगों के लिए card है the devil reverse, and I know बहुत सारे लोग तो devil का नाम सुनके ही परिशान होगे होंगे, और उनके मन में खयाल आ रहे होंगे कि पतन ही ये week कैसा जाएगा, दिखे devil जरूर stress tension की बात करता है, लेकिन tarot का मकसद guidance देना होता है, और अगर इस card से Most of the times हम कैसे चीजों को deal कर रहे होते हैं, वही कहीं stress और tension भी create कर रहा होता है, तो इस week एक दो चीजों का खयाल रखें, beyond the point ना तो किसी को allow करें कि वो आपको control कर पाएं, dominate कर पाएं, और ना ही आप किसी भी situation, circumstance, इंसान को control और dominate करें, अब बहुत सारे लोग सोचे होंगे, मैम हम खुद को तो ठीक कर सकते हैं, बट सामने वाले को कैसे ठीक करें, देखिए जब हम बहुत किसी चीज को लेकर डरते हैं, या फिर एक fear हमारे मन में होता है, insecurity होती है, और जब सामने वाला हमें control करने की कोशिश कर रहा होता है, हम अपना stand नहीं लेते हैं, तब कहीं हम उनको allow कर रहे होते हैं, कि वो हमें control करें, तो इस week आपने डरना नहीं है, परेशान नहीं होना है, जिन God को आप मानते हैं, उन पे surrender करना है, faith करना है, और फिर से मैं कहूंगी एक light and easy वाली energies में रहना है, जो भी external front में चीज़ें हो रही हैं, अपने mind में आपने उनको और कहीं yes, फिर से मैं कहूंगी, जितना जादा आप एक obsessive, positive energies को अपने उपर हावी नहीं होने देंगे, जितना जादा आप अपने आपको light and easy रखेंगे, ये week को आप बहतर करेंगे, किसी भी तरीके के fear, किसी भी तरीके की insecurities को again मैं कहूंगी, इस week आप अपने उपर बीना होने दें, and personal front के लिए आप लगों के लिए six of wands reverse का card है, और ये card कहीं stuck energies की बात करता है, या फिर कुछ के लिए हो सकता है कि आप over confident हो रहे हैं, या कुछ के लिए हो सकता है under confident हो रहे हैं, अब situation, circumstance सब के लिए differ करेगी, क्योंकि ये personal front के लिए है, तो personal life के किसी area में energies रह सकती हैं, कुछ के लिए हो सकता है, आपको ऐसा लग रहा है कि जितनी appreciation, जितनी एक recognition आप expect कर रहे हैं, deserve करते हैं, उतनी आपको नहीं मिल रही है, कुछ के लिए हो सकता है, आपको ऐसा लग रहा है, कि आपके पीछे से लोग आपके बारे में बात कर रहे हैं, और overall के लिए किसी भी चीज को लेकर पीछे अगर आप बहुत effort कर रहे थे बहुत महनत कर रहे थे तो उसका एक positive outcome इस week आपको नहीं मिलता हुआ दिख रहा है यानि कि थोड़ा सा delay हो सकता है थोड़ी सी चीजें postpone हो सकती है तो देखिए six of wands is not a negative card but definitely ये card अगर reverse है तो आपकी success जो भी एक positive outcome आप expect कर रहे थे वो थोड़ा सा delay थोड़ा सा postpone हो सकता है और फिर से मैं कहूंगी कि उतना appreciated आप नहीं महसूस कर रहे हैं अपने loved ones अपने close ones से और कहीं you know वो recognition जो again मैं कहूंगी आपको लगता है आप deserve करते हैं या फिर आप expect कर रहे हैं इस week आपको नहीं मिल र to the situation तो जो भी professional personal friend में हो रहा है हर चीज को बहुत lovingly बहुत compassionately deal करें इस week आपने गुसा नहीं करना है इस week आपने किसी भी चीज को लेकर aggressive नहीं होना है बहुत जादा एक active energies में भी इस week आपने नहीं रहना है and astrology से आप लोगों के लिए लिए और साइन का card है इसके हिसाब से all shades of yellow इस week आप लोगों के लिए लखी रहेंगे and significant day आप लोगों के लिए होगा Sunday तो ये था एरीज आप लोगों के लिए coming week का सापता है एक राशी फल और नेचे मुझे comment section में ज़रूर बताएं कि ये कितना आपके साथ resonate किया कितना आप connect कर पाए तो चलिए टॉरस आप लोगों के लिए देखें कि coming week क्या लेकर आ रहा है क्या energies है तो professional fund के लिए आप लोगों के लिए card है six of pentacles six of pentacles का card taro में day and lane give and take की बात करता है और कुछ ऐसा ही इस week specifically आपके professional fund में रहता हुआ दिख रहा है यानि कि किसी भी तरीके की financial help, financial support की अगर आपको जुरत है आपके loved one, co-worker, colleagues की तरफ से मिलता हुआ दिख रहा है और ऐसे ही किसी co-worker, colleague को financial help या फिर money, passes से related कोई भी help चाहिए आप देते हुए दिख रहे है और दिखी ये तो एक चीज मैंने आपको बताई ये काट किसी भी तरीके के deal-lain की बात करता है यहाँ पे देखिए कोई भी और help, कोई भी और support अगर आपको चाहिए या फिर आपके किसी co-worker, colleague को चाहिए आप दे रहे हैं या फिर आप वो help, वो support ले रहे हैं तो बहुत एक sharing, caring वाली energies इस week रहती भी दिख रही है साथी साथ काफी practical, काफी realistic होके आप चीजों को deal कर रहे हैं, एक balance भी आप maintain करना चाहा रहे हैं या फिर कर रहे हैं और personal front के लिए आप लुगों के लिए the lovers का card है the lovers tarot में बहुत एक passionate energies की बात करता है relationships को represent करता है और इस week personal front में relationships आपका focus रह सकते हैं overall ही बहुत loving, caring आप अपने relationships में रह रहे हैं या फिर जो भी आपके loved ones हैं, close ones हैं उनसे एक love care आपको मिलती भी दिख रही है और फिर से मैं कहूंगे बहुत passionate energies आपके relationship में या किसी खास relationship में रहती भी दिख रही है lovers का card कहीं decision choices को भी represent करता है तो कुछ और उसके लिए हो सकता है कि कोई decision, कोई choice आपको लेनी है और जब भी ये card आता है, हम यही कहते हैं कि आप उसी चीज को choose करें जिसके लिए आप बहुत passionate हैं जिसको आप वाकरी में love करते हैं तो overall के लिए ये वी काफी अच्छा रहतावा दिख रहा है फिर से मैं कहूंगी बहुत deep, बहुत strong connection आप किसी खास इंसान के साथ या फिर overall जो भी आपके close ones हैं, loved ones हैं उनके साथ महसूस कर रहे हैं और इन ही connection को आप enjoy कर रहे हैं इन ही connection में आप काफी deeply involved भी होते हुए दिख रहे हैं and guidance से आप लोगों के लिए surrender to the divine का card है बहुत clear message है कि बहुत जादा किसी भी चीज को लेकर सोचे ना बहुत जादा किसी भी चीज को analyze ना करें जो चीजे समझ में आ रहे हैं बहुत अच्छी बात है जो नहीं समझ में आ रहे हैं यूनिवर्स को surrender करें आगे बढ़ते रहें and astrology से आप लोगों के लिए Uranus का card है इसके साब से all shades of blue indigo इस week आप लोगों के लिए लखी रहेंगे and significant day आप लोगों के लिए होगा Saturday तो ये था टॉरस आप लोगों के लिए coming week का साबता है एक राशी फल और नीचे मुझे comment section में जरूर बताएं कि ये कितना आपके साथ resonate किया कितना आप connect कर पाए चलिए जेमिनीज आप लोगों के लिए देखें कि coming week क्या लेकर आ रहा है क्या energies है तो professional front के लिए आप लोगों के लिए card है queen of cups rivers और ये card कहता है कि इस week specifically professional front में emotionally आप लोग feel करते वे देख रहे हैं होता है ना कभी-कभी वो happiness, वो joy, वो satisfaction हम नहीं महसूस कर रहे हैं क्योंकि ये queen का card है कुछ के लिए literally हो सकता है कोई female है जिनकी वज़े से आप ऐसी energies में है यानि कि आप emotionally low feel कर रहे हैं आपके mood swings हो रहे हैं आप बहुत happy, great नहीं महसूस कर रहे हैं और कुछ के लिए आपकी ही energies रह सकती है तो दिखें, यहाँ पर मैं बिल्कुल भी नहीं कह रहे हैं कि money, paysa, materialistic, tangible चीज़ों से related कुछ issues, कुछ मसले रह रहे हैं आपके emotions, आपकी feelings, आपकी attachment किसी भी चीज़ को लेकर आपके professional front से related कुछ issues रहते हुए दिख रहे हैं यानि कि थोड़ा सा भी अगर आप effort करते हैं थोड़ा सा भी conscious awareness के साथ आप अपने आपको उन चीज़ों में involved करते हैं participate करते हैं जो एक enthusiasm, excitement आपके लिए लेकर आती हैं तो आप इन energies में से खुद को बहार निकाल पाएंगे इस week को भी भैतर कर पाएंगे दूसरे तरीके से मैं आपको ये भी कह सकती हूँ कि बहुत जादा किसी भी चीज़ को लेकर emotional ना हो और वैसे भी देखे मैंने हमेशा आप लोगों को कहा है कि professional front में जब हम emotional हो जाते हैं हम professional attitude होते हैं उस time नहीं है असास होता जब बाद में हैसास होता है तो फिर काफी हमारा नुकसान हो चुका होता है यहां फिर हम regret करते हैं परेशान होते हैं तो थोड़ा सा logically चीज़ों को deal करें थोड़ा सा practical realistic होके चीज़ों को deal करें फिर से मैं कहूंगी कि emotional sentimental बिलकुल भी ना हो and personal front के लिए आप लोगों के लिए the world reverse का card है और the world का card literally out of the country से related किसी activity किसी चीज़ के होने की बात करता है क्योंकि आप लोगों के लिए ये card इस week के लिए reverse है तो इसी से ही related छोटे मोटे issues रह सकते है अब दिखिए ये सब के लिए डिफर करेगा क्योंकि ये general leading है कुछ के लिए literally हो सकता है आप out of the country चावल करना चाहा रहे हैं या फिर उससे related कोई आपकी planning रह रही है और इसी में ही छोटे मोटे issues मसले आप face कर रहे हैं कभी-कभी होता है ना वीजा नहीं हमारा approve होता है या फिर हमारे मन में एक fear होता है कि बता नहीं हमारा वीजा approve होगा नहीं होगा या passport के documents related कुछ issues है और फिर से कहूंगे दिखिए general leading है मैं आपको सिरफ scenario बता रहे हूँ इस तरीके के issues मसले रह सकते हैं हो सकता है out of the country कोई आपका loved one रहता है close one रहता है उनसे आप connect करना चाहा रहे हैं नहीं कर पा रहे हैं तो किसी भी तरीके की out of the country से related activity से related छोटे मुटे issues रह सकते हैं और दूसरी चीज एकार कहता है किसी चीज को complete करके next phase में अपनी life के जाना चाहा रहे हैं और उस से related issues रह रहे हैं और अच्छे से clear कर देती हूँ किसी चीज पर बहुत time से काम कर रहे थे और इस week आपको लग रहा था कि भाई अब ये चीज आपकी complete हो जाएगी और आप नए level से नए तरीके से चीजों को शुरू करेंगे तो वो इस week नहीं होता हुआ दिख रहा है एक closure नहीं मिल रहा है किसी चीज में या फिर चीजें complete नहीं हो रही हैं या किसी चीज को end करके नहीं beginning करना चाहा रहे हैं तो उस से related छोटे मोटे issues रह रहे हैं थोड़े से delays हो सकते हैं थोड़ी सी चीजें postpone हो सकती हैं और overall के लिए वो एक जो appreciation आप चाहा रहे हैं आप expect कर रहे हैं आपको लगता है आप deserve कर रहे हैं इस week आपको नहीं मिलता हुआ दिख रहा है और internet से related या technical work से related भी छोटे मोटे issues इस week रह सकते हैं तो कुछ भी negative नहीं हो रहा है बट yes जो भी चीजें मैंने mention करी उसी से ही related छोटे मोटे issues इस week रहते वह दिख रहे हैं and in general या फिर guidance से आप लोगों के लिए new moon in Capricorn का card है और ये card कहता है your hard work is paying off तो देखिए दोनों ही fronts के लिए बहुत great cards नहीं है in fact मैं कहूंगे personal front के लिए तो great card है लेकिन reverse है तो थोड़े से delays post payment दिख रहे हैं and professional front के लिए कोई negative card नहीं है but yes बहुत positive बहुत एक great energies वाला card नहीं है लेकिन guidance का card जरूर आपको ये indication दे रहा है कि पीछे किसी भी चीज के लिए अगर आपने hard work किया है तो definitely आपको result मिलेगा इस week अगर नहीं मिला तो next week मिलेगा लेकिन उसका एक positive outcome उसका एक positive result आपको जरूर मिलेगा and astrology से आप लोगों के लिए Saturn का card है इसके हिसाब से all shades of beige brown इस week आप लोगों के लिए लखी रहेंगे and significant day आप लोगों के लिए होगा Saturday तो ये था जर्मिनीज आप लोगों के लिए coming week का सापता है क्राशी फल और नीचे मुझे comment section पर जरूर बताएं कि ये कितना आपके साथ resonate किया, कितना आप connect कर पाए तो चलिए concerns आप लोगों के लिए देखेंगी coming week क्या लिकरा रहा है, क्या energies है तो professional fund के लिए आप लोगों के लिए card है night of swords, night of swords का card taro में speed की बात करता है, movement की बात करता है, बहुत तेजी से आगे बढ़ने की बात करता है, focus की बात करता है, concentration की बात करता है, और कुछ ऐसा ही इस week specifically आपकी professional fund के लिए रहता हुआ दिख रहा है क्योंकि ये general leading है, थोड़ा-थोड़ा सब के लिए differ करेगा, कुछ concerns के लिए हो सकता है कि पीछे किसी भी चीज में, अगर आप stuck महसूस कर रहे थे, अटकावा महसूस कर रहे थे, तो इस week suddenly आप उसमें से बाहर निकलते हुए दिख रहे हैं कुछ के लिए हो सकता है, या तो आप बहुत speed से अपने goal अपनी मकसद की तरफ बढ़ना चाहा रहे हैं, कुछ के लिए हो सकता है कि चीजे इतनी तेजी से आगे बढ़ रही है, आपको उनके साथ अपनी speed मैच करनी पढ़ रही है और इस वज़े से कहीं आपको अपनी speed बढ़नी पढ़ रही है, तो देखिए reason सब के लिए differ करेगा लेकिन एक तेजी, एक swiftness, एक बहुत speed आपके professional front में आती हुए दिख रही है, और कुछ के लिए हो सकता है, जो भी आपका goal है, जो भी आपका मकसद है, आप सिरफ और सिरफ उस पे focus करके again मैं कहूंगी, बहुत तेजी से आगे बढ़ते जा रहे हैं, जब भी एकाड आता है, मैं वो अरजुन और दुरुनाचारे जी की कहानी सुनाती हूं जैसे अरजुन को सिरफ चडिया की आँख दिख रही थी, और इसलिए उनके गुरु दुरुनाचारे ने कहा कि आप ही अरजुन चडिया की आँख पे तीर कमान मार पाएंगे उसी तरीके से इस week आपको भी सिरफ अपना गोल, अपना फोकस निजार आता हुआ दिख रहा है और उसकी तरफ बहुत clarity के साथ आप आगे बढ़ते हुए दिख रहे हैं अगर कोई भी confusion पीछे थी इस week थी तो उसको भी आप clear करते हुए दिख रहे हैं and in the process आपका communication आपकी बातचीत थोड़ी सी blunt थोड़ी सी straightforward हो सकती है अगर आपको लगे कि आपकी बातचीत की वज़े से कोई hurt हो रहा है तो इस चीज़ का ज़रोर खयाल रखें and personal friend के लिए आप लोगों के लिए queen of pentacles का card है तो दिखें professional friend में जहाँ night बहुत तेजी से घोड़े के उपर आगे बढ़ रहे हैं वही personal friend में यहाँ पे female कुरसी के उपर बैठी हुई है तो इस week देखिए professional friend में sudden changes आ सकते हैं यस एक चीज मैं mention करना भूल गई आप यहाँ तो travel कर रहे हैं travel से related planning चल रही है यह भी कुछ के लिए हो सकता है कुछ के लिए हो सकता है गाड़ी अगर बहुत टाइम से लेने की सोच रहे थे तो उससे related planning चल रही है ले रहे हैं और personal friend में वही एक passive सी energies रहती हुई दिख रही है comfort, luxury रहती हुई दिख रही है तो यहां तो आप commitment देना चाहा रहे है आपको लग रहा है कि आपके partner आपको commitment दे और बहुत devotion, dedication के साथ फिर से मैं कहूंगी practical, realistic तरीके से चीज़ों को deal कर रहे है इस week आपको personal friend में specifically ऐसा लग सकता है बस अब बातों से काम नहीं चलेगा अब सिरफ ख्याली प्लाव बनाने से कुछ नहीं होगा जो चाहिए उसके लिए उसी level पे action initiatives लेने पड़ेंगे और कुछ के लिए हो सकता है आप saving करना चाहा रहे हैं कुछ के लिए हो सकता है कि कहीं यूनों कोई purchase अगर बहुत time से आप करना चाहा रहे थे तो वो आप कर रहे हैं तो दिखे कहीं ना कहीं money की involvement money पे focus, finances पे focus भी इस week रहता हुआ दिख रहा है क्योंकि यहाँ पे queen का card है कुछ के लिए literally हो सकता है कि कि किसी female के साथ जो कि बहुत practical, realistic है आपकी जादा interaction बातचीत हो रही है कुछ के लिए हो सकता है कि इसी तरीके की female की तरफ से काफी एक supportive cooperative energies रह रही है और जो भी दो चीज़ें मेरे mind में आई मैंने कहा सब के लिए differ करेगा broader level के लिए किसी female की तरफ से cooperative supportive energies भी इस week आपके लिए रह सकती है and in general यहाँ फिर guidance से आप लोगों के लिए a fiery climax approaches का card है और यह card कहता है कि जिस भी चीज़ के उपर आप बहुत time से effort कर रहे है उसी से related कहीं एक ending beginning रहते भी दिख रही है finally उसको हो सकता है इस week आप achieve करें या फिर जो भी इस week हो रहा है आपको ऐसे लग रहा है कि अब इस चीज़ को आप achieve कर लेंगे astrology से आप लोगों के लिए वस्ता का card है इसके हिसाब से all shades of yellow and orange आप लोगों के लिए लखी रहेंगे and significant days आप लोगों के लिए होंगे Sunday and Thursday तो यह था किन सेरेंज आप लोगों के लिए coming week कर साबता है एक राशी फल नीचे मुझे comment section पर ज़रूर बताएं कि यह कितना आपके साथ resonate किया कितना आप connect कर पाए चलिए लिए उस आप लोगों के लिए देखें कि coming week क्या लेकर आ रहा है क्या energies है तो professional front के लिए आप लोगों के लिए card है three of cups reverse three of cups का card कहीं taro में celebration की बात करता है get together, reunion की बात करता है socialize करने की बात करता है क्यूंकि आप लोगों के लिए ये card professional front के लिए है और reverse है तो हो सकता है professional front में आप और professional से connect करना चाहा रहे हैं यानि कि जिस भी profession में आप है आप अपना network बढ़ाना चाहा रहे हैं professional circle बढ़ाना चाहा रहे हैं लेकिन उसी से related issues मसले रह रहे हैं कुछ के लिए हो सकता है जो भी लोग आपके लिए काम करते हैं आपके साथ काम करते हैं उनके साथ छोटे मोटे issues मसले रह रहे हैं देखिए three of cups is a very very positive card ये negative card नहीं है तो कुछ भी negative नहीं हो रहा है लेकिन ये life है हमेशा ही relationships में उस तरीके से चीज़े नहीं होती हैं जिस तरीके से हम चाहते हैं कभी misunderstandings हो जाती हैं कभी सामने वाले की expectation कुछ और होती है हम उस तरीके से नहीं कर पाते हैं कभी हमारी expectations लोगों से कुछ और होती है और लोग उस तरीके से चीज़ों को नहीं कर पाते हैं तो इस तरीके की energies रहते भी दिख रही हैं क्योंकि एक खास celebration get together reunion का है कुछ के लिए हो सकता है कि आपके professional front में कोई event हो रहा है आप participate नहीं कर पा रहे हैं कुछ के लिए हो सकता है आप participate कर रहे हैं लेकिन उस तरीके से enjoy नहीं कर पा रहे हैं कुछ के लिए हो सकता है कि इस week आप अपने काम पे इतना focus है नहीं कर पा रहे हैं सिरफ fun, मजा, मस्ती, eating, drinking, marimaking आपके colleagues, co-workers के साथ यहाँ पे personal front में रह रही है तो दिखिए फिर से कहूंगी general reading है थोड़ा-थोड़ा सब के लिए differ करेगा broader level के लिए यह card कहीं celebration fun, मजा, मस्ती की बात करता है और यह reverse है तो कहीं दिखिए fun, मजा, मस्ती या तो आप too much कर रहे हैं और उसका एक guilt हो रहा है क्योंकि यह card reverse है या फिर करना चाह रहे हैं, नहीं कर पा रहे हैं और तीसरा scenario जो भी लोग आपके साथ काम करते हैं उनके साथ छोटे मोटे issues मसले रह रहे हैं and personal front के लिए आप लोगों के लिए two of wands reverse का card है और यह card कहता है कि personal front में जिस भी चीज़ पर आप focus कर रहे हैं उसको कहीं आप next level पर लेकर जाना चाहते हैं next steps प्लान करना चाहते हैं लेकिन इसी से related issues मसले रहते हुए दिख रहे हैं सब Leo's के लिए different reasons रहेंगे लेकिन two of wands reverse का card कहता है कि शायद किसी भी वज़े से उतना confident आप नहीं महसूस कर रहे हैं अब ये भी थोड़ा-थोड़ा सब के लिए differ करेगा कुछ Leo's के लिए हो सकता है आपको खुद पर उतना confidence नहीं आ रहा कुछ के लिए हो सकता है कि आपके कोई loved one है, close one है आपको उनके उपर उतना confidence नहीं आ रहा अगर आपकी expectation है उनसे support की, cooperation की तो इस वीक उस तरीके का एक support उस तरीके की एक cooperation आपको नहीं मिलती भी दिख रही है कुछ के लिए literally हो सकता है कि आप किसी news का wait कर रहे हैं और जो आपने expect किया या फिर जो news आप चाहा रहे हैं आपको वैसी नहीं मिल रही है थोड़ा सा जो भी news मिल रही है आपको bother कर रही है आपको upset कर रही है तो again देखिये two of wands is not a negative card it's a very very positive card क्योंकि आप लोगों के लिए इस वीक reverse है तो छोटे मोटे issues मसले इन ही चीजों से related रहते हुए दिख रहे हैं कुछ के लिए हो सकता है कि आप नए सिरे से कुछ चीजों को शुरू करना चाहा रहे हैं बहुत time से आपने आपको किसी चीज में बंद किया हुआ इसे किसी चीज में बंद किया हुआ कभी-कभी क्या होता है अपने mind में ही थोड़ी सी patience रखें और ये तो देखिए चीजें हैं कभी हमारे favor में होती हैं कभी नहीं होती हैं लेकिन in the process अगर खुद पे confidence आपका कम हो रहा है तो उस पे जरूर work करें कि कोई भी external cheese हमारे confidence को नहीं कम करनी चाहिए बाकी तो हो जाएगा आज नहीं होगा तो कल हो जाएग past hold you back तो हो सकता है कि past की कोई चीज आपको bother कर रही है या फिर past की किसी चीज में आप अटके हुए हैं इसलिए आप आगे नहीं बढ़ पा रहे हैं yes I got it personal front में आप आगे बढ़ना चाहा रहे हैं लेकिन नहीं बढ़ पा रहे हैं और बहुत सारे leos के लिए एक major reason हो सकता है कि past की किसी चीज में आप अटके हुए हैं बहुत clearly guidance का card आपको कह रहा है कि please don't let your past hold you back अपने past को ना allow करें या फिर इतनी power ना दे कि वो आपको आगे बढ़ने से रोख पाए तो इस चीज पे आप ज़रूर work करें and astrology से आप लोगों के लिए the moon का card है इसके हिसाब से white color इस का सापता है एक आशी फल और नीचे मुझे comment section पे जरूर बताएं कि ये कितना आपके साथ resonate किया कितना आप connect कर पाए तो चुलिए वो गुज आप लोगों के लिए देखें कि coming week क्या लिकर आ रहा है क्या energies हैं तो professional front के लिए आप लोगों के लिए card है two of cups two of cups का card कही relationships को represent कर relationships में बहुत एक beautiful bonding की बात करता है love affection care होने की बात करता है क्योंकि ये card आप लोगों के लिए professional front के लिए है तो कहीं इस तरीके की energies आपके professional front में रहती भी दिख रही हैं यानि कि जो भी लोग आपके साथ काम करते हैं आपके लिए काम करते हैं उनके साथ आपका relationship better हो रहा है या फिर कैसे better हो आप उस पर focus कर रहे हैं या फिर किसी अपने colleague co-worker के साथ आपकी जादा interaction हो रही है जादा बातचीत हो रही है eating drinking very making हो रही है आप उनके साथ coffee पे जा रहे हैं आप उनके साथ lunch पे जा रहे हैं या overall ही जो भी लोग आपके साथ काम करते हैं आपके लिए काम करते हैं उनके साथ जादा eating drinking very making हो रही है कुछ event हो रहा है कोई चीज आप अपने colleagues के साथ co-workers के साथ celebrate कर रहे हैं या फिर किसी अपने profession से related professional के साथ आप जादा connect कर रहे हैं आपकी जादा meeting हो रही है तो जो भी हो कहीं एक happiness joy रहती हुई दिख रही है आप socialize करते हुई दि कर रहे हैं थोड़े emotional sentimental होते हुई दिख रहे हैं और इस week उतना money, पैसा या फिर किसी materialistic चीज का dealing भी नहीं रहती हुई दिख रही है कई relationships जादा focus area रहता हुई दिख रहा है और personal front के लिए आप लुगों के लिए page of cups reverse का card है तो चाहे professional front हो चाहे personal front हो आप Virgos इस week थोड़े जादा emotional sentimental होते हुई दिख रहे हैं खास कर personal front की बात करें तो किसी news, message, email, invitation, phone call का अगर आप wait कर रहे हैं डिले हो सकता है या फिर उस तरीके का message, उस तरीके का invitation आपको नहीं मिल रहा है जिस तरीके का आपने expect किया था या फिर जो आप चाहा रहे थे and otherwise देखें तो emotionally से low हो रहे हैं और आपकी immature emotions, immature sentiments रहते हुए दिख रहे हैं कुछ के लिए हो सकता है कि कोई immature इंसान है आपकी life में बड़े भी हो सकते हैं बच्चा भी हो सकता है उनके साथ आपकी ज़्यादा dealings हो रही हैं उनकी वज़े से आपकी emotions थोड़ी से up and down हो रही हैं और कुछ के हो सकता है कि आप बहुत imaginary दुनिया में रह रहे हैं आप बहुत एक ख्यालों वाली दुनिया में रह रहे हैं कहीं देखिए personal front में खास कर मैं कहूंगी practical realistic approach missing रहती हुए दिख रही है तो कोई भी बड़ा decision कोई भी बड़ी choice specifically अगर आप अपने personal front में ले रहे हैं किसी experiential इं हैं उनसे discuss कर लें और इस week थोड़ा सा अपनी emotions को manage करने की ज़रत है हो सकता है थोड़े से जादा sensitive भी हो रहे हैं तो इन ही चीजों का खयाल जरूर रखें and in general या फिर guidance से आप लोगों के लिए new moon eclipse का card है ये card कहता है expect powerful change तो किसी भी level पे किसी भी तरीके का कोई change इस week रह स रखता है दिखिए यहां पर जरूर powerful लिखा हुआ है लेकिन यह weekly reading है तो मैं नहीं कहूंगी कि कोई बहुत ही powerful यह बहुत ही you know major change हो रहा है बट यह चोटे मोटे changes यहां तो हो रहे हैं यहां फर यह guidance का card है तो यह कह रहा है कि changes लाने की ज़रत है कुछ चीजों को change करने की है और astrology से आप लगों के लिए Pisces का card है इसके हिसाब से all shades of yellow इस week आप लोगों के लिए लगी रहेंगे and significant day आप लोगों के लिए होगा Thursday तो यह था वह गोज आप लोगों के लिए coming week कर सापता है क्राशी फल और नेचे मुझे comment section पर जरूर बताएं कि यह कितना आपके साथ resonate किया कितना आप connect कर पाए तो चलिए लिबराज आप लोगों के लिए देखें कि coming week क्या लेकर आ रहा है क्या energies हैं तो profession fund के लिए आप लोगों के लिए card है three of souls reverse यह card tarot में कहीं hurt की बात करता है तकलीफ की बात करता है छोटे मोटे issues मसले रहने की बात करता है in fact देखें किस इसी चीज को लेकर फिर से मैं कहूंगी hurt होने की या फिर hurt महसूस करने की जादा बात करता है अब इस चीज को सुनके बिल्कुल भी परेशान नहीं होना है क्योंकि आपकी पूरी जिंदगी की reading नहीं है सिरफ और सिरफ इस week की reading है और कैसे इनी चीजों का खयाल रखके इस non-situation circumstances से ना रखें आप hurt हो सकते हैं otherwise भी देखें जतनी हमारी expectations low होती है किसी भी चीज से हम beyond the point पारेशान नहीं होते हैं और दूसरी चीज मैं आपको कहूंगी कि बहुत emotional sentimental ना हो क्योंकि जब हम बहुत sensitive हो जाते हैं तब भी हम hurt होते हैं for example ये table अगर बहुत मजबूत है आप कुछ भी इसके उपर रखेंगे इसे कोई फरक नहीं पड़ेगा लेकिन अगर ये table weak हुआ कमजोर हुआ आप थोड़ी सी भी भारी चीज रखेंगे table टूट जाएगा इसी तरीके से हमारा भी emotional self होता है mental self होता है जब हम mentally emotionally बहुत strong होते हैं छोटे मोटे issues external level पे हमें परिशान नहीं कर पाते हैं और जब हम थोड़ा सा भी weak हो जाते हैं तो छोटी छोटी चीजें हमें hurt करती हैं तो emotionally mentally खुद को strong रखना है अब दिखें मैं ये नहीं कह रही हूँ कि कुछ बहुत ही गलत coming week में होने वाला है most of the times external front में बहुत छोटी छोटी चीजें हो रही ह होती हैं लेकिन उसको जब हम अपने mind में बहुत बड़ा बना लेते हैं हम बहुत hurt होते हैं और कई बारी बहुत बड़ी चीजें हो रही होती हैं और हम इतनी परवार नहीं करते हैं तो हम hurt नहीं होते हैं तो problem का परेशानी का कोई size नहीं होता है ये सिरफ हमारे state of mind पे होत और कहीं emotionally mentally खुद को strong रखा ये वीक आपका ठीकठा गुजर जाएगा और अगर ऐसा नहीं किया तो परिशान हो सकते हैं hurt हो सकते हैं और personal front के लिए आप लोगों के लिए night of cups का card है और दीखें ये card भी कहीं over emotional, over sentimental, over sensitive होने की बात करता है तो अभी मैंने आपको guidance दी liberals वो आ जाने की personal front में भी emotionally mentally बहुत strong रहना है यहोंकि देखें night of cups का card फिर से मैं कहूंगी काफी sensitive, काफी emotional चीज़ों को लेकर होने की बात करता है और जब भी पर ऐसी energies में होते हैं हम परिशान होते हैं कहीं बारी उस time हम realize कर पाते हैं कहीं बारी नहीं realize कर पाते हैं और देखें द तो थोड़ा सा heart और mind का balance जरूर रखें आप ख्वाब देख रहे हैं बहुत अच्छी बात है क्योंकि जब तक हम ख्वाब नहीं देखेंगे हमारे ख्वाब पूरे भी नहीं होंगे लेकिन जब तक उन्हीं ख्वाबों के लिए हम practical, realistic, concrete, action initiatives नहीं लेंगे तब तक भी हमा and in general यहां फिर guidance है आप लोगों के लिए new moon and taurus का card है और यह card कहता है prosperity lies ahead तो देखें दोनों ही fronts के लिए बहुत great card नहीं है in fact देखें personal front के लिए neutral card है and professional front के लिए थोड़ा सा negative card है negative नहीं कहना चाहिए but cautious रहने वाली energies का यहां फिर आपको guidance देने वाला card है और यहां पर in general के energies का card कहता है prosperity lies ahead तो यह week हो सकता है कि बहुत great चीजे ना रहें लेकिन जो भी इस week हो रहा है उसी की वज़े से या फिर otherwise भी आगे काफी prosperous काफी beautiful energies आपकी life में आने वाली है and astrology से आप लोगों के लिए children का card है इसके हिसाप से all shades of green इस week आप लोगों के लिए lucky रहेगा and significant day आप लोगों के लिए होगा Wednesday तो यह थाले ब्राज आप लोगों के लिए coming week कर सापता है ग्राशी फल और नीचे मुझे comment section पर जरूर बताएं कि यह कितना आप के साथ resonate किया कितना आप connect कर पाए चलिए Scorpios आप लोगों के लिए देखें कि coming week क्या लिए करा रहा है कि energies है तो professional friend के लिए आप लोगों के लिए card है nine of wands reverse और यह card कहता है कि पीछी किसी भी चीज़ पे अगर आप बहुत effort कर रहे थे बहुत महनत कर रहे थे specifically अपने professional friend में तो इस week आप थोड़ा सा give up करते हुए दिख रहे हैं हो सकता है Scorpios इस week आपको ऐसा लगे कि बस थक गए अब और हिम्मत नहीं है अब और stamina नहीं है strength नहीं है इसी चीज़ को continue करने का क्योंकि यह general reading है तो situation circumstances सब Scorpios के लिए differ करेंगे लेकिन फिर से मैं कहूंगी थोड़ा सा मायूस थोड़ा सा give up करते हुए दिख रहे हैं कुछ के लिए हो सकता है कि थोड़ा बहुत आप hurt भी हो रहे हैं और जब भी यह card आता है हम यही कहते हैं कि आप अपनी मंजिल मकसद के बहुत करीब हैं क्योंकि यह 9 number का card है 9 number कहीं numerology tarot में completion को represent करता है तो मैं आपको यही कहूंगी कि एक final effort एक final कोशिश जरूर करें क्योंकि अभी अगर आपने give up किया तो इस time तो आपको नहीं realize होगा क क्योंकि आप थोड़ी सी थकावर्ट थोड़ा सा एक you know exhausted हो रहे हैं लेकिन बाद में आपको लग सकता है कि काश एक और बारी effort कर लिया होता तो फिर से मैं कहूंगी final effort करें एक last कोशिश करें definitely आप अपनी मंजिल अपने मकसद को पा लेंगे and personal front के लिए आप लगों के लि क्योंकि overthinking और happiness ये दोनों साथ साथ नहीं रह सकते हैं ये एक दूसरे के बहुत ही कटर दुश्मन होते हैं तो दिखिए आप मायूस हो रहे हैं परिशान हो रहे हैं थोड़ा सा anxious हो रहे हैं restless हो रहे हैं काफी low feel कर रहे हैं और इन सभी चीजों का एक मातर reason overthinking या फिर मैं क इसको आप बहतर कर पाएंगे और दूसरी एक चीज मैं आपको ज़रूर कहना चाहूंगे कि जो भी आपके मन में आ रहे हैं thoughts आप उनको literally ना लें उनको सच मान के उनके उपर energy ना देनी शुरूर कर दें तो फिर से देखिए इन चीजों का खयाल रखना है क्योंकि nine of swords का card कहीं worry की बात करता है, tension की बात करता है, stress की बात करता है, रात को अच्छे से ना सो पाने की भी बात करता है और ये सब चीजें देखिए फिर से कहूंगी कि हमारी thinking की वज़े से जादा होती हैं क्योंकि external front में कभी चीजें बहुत अच्छी होंगी, कभी इतनी अच्छी नह होंगी और जब हम इन ही के हिसाब से उपर नीचे होते रहेंगे तो फिर हम life में कभी भी चीजों को enjoy नहीं कर पाएंगे, हम परेशान ही रहेंगे और जब हम इन चीजों को manage करना सीख लेते हैं, जब अब आता है life में तो extreme खुश नहीं होते हैं और जब थोड़ा सा you know एक low point आता है life में या कुछ भी हमारे हिसाब से नहीं चल रहा होता है, हम एकदम से extreme परिशान नहीं होते हैं, तो फिर हम बहुत balance तरीके से जिंदगी को भी जी पाते हैं और in fact मैं कहूंगे अच्छी तरीके से जी पाते हैं, तो इस चीज का खयाल रखें, फिर से कहूंगी कि हर thought को सच ना मान लें, overthinking ना करें, negative thinking आ रही है तो उसको ज़रूर correct करके positive thinking में convert करें and in general या फिर guidance से आप लोगों के लिए new moon and cancer का card है और ये card कहता है you and your loved ones are safe, तो यहाँ पर देखिए guidance का card एक चीज पर focus कर रहा है कि आपको हो सकता है इस वीक अपने किसी loved one, अपने किसी close one की काफी फिक्र हो रही है और ये भी एक reason हो सकता है आपकी परेशानी का, आपका बहुत ज़ादा एक negative frame of mind में रहने का और यहाँ पर guidance का card आपको बहुत ही clearly message दे रहा है कि आप भी safe हैं और आपके loved ones भी safe हैं, I hope कि ये चीज या फिर ये message आपको help करे और आपकी परेशा energy से आप लोगों के लिए Jupiter planet का card है, इसके हिसाप से all shades of yellow इस week आप लोगों के लिए लगी रहेंगे and significant day आप लोगों के लिए होगा Thursday, तो ये था स्कॉप्योज आप लोगों के लिए coming week का सापता ही काशीफल और नीचे मुझे comment section पे ज़रूर बताएं कि ये कितना आपके सा card है Three of Pentacles Reverse, ये card tarot में teamwork की बात करता है, कहीं money, पैसा, materialistic, tangible चीज़ों को represent करता है और कहीं बहुत practical, बहुत realistic तरीके से चीज़ों को करने की भी बात करता है, क्योंकि इस week specifically आपके professional front के लिए card है और reverse है, तो इन ही चीज़ों से related छोटे मुटे issues, छोटे मुटे मसले रह सकत हैं, अब दिखें इस चीज़ को सुनके आपने परिशान नहीं होना है, क्योंकि ये जिन्दगी है, हमेशा ही हमारे हिसाब से चीज़ें हो, ये possible नहीं है, and दूसरी बात, Three of Pentacles is not a negative card, काफी positive card है, इस week आप लोगों के लिए reverse है, तो हो सकता है कि जो payment आप expect कर रहे थे, इस week आपको नहीं मिल रही है, जितना profit आपने expect किया, उतना आपको नहीं मिल रहा है, और जो भी लोग आपके साथ काम करते हैं, आपके लिए काम करते हैं, उनके साथ उस तरीके से coordination नहीं हो पा रहा है, आप तीनों या फिर जो भी लोग हैं, यहाँ पे Three of Pentacles हैं, तो मेरे मु difference of opinion हो रहा है, और यह बहुत healthy होता है, यह बहुत normal होता है, लेकिन जब हो रहा होता है, तो हम थोड़े से परेशान हो जाते हैं, हम थोड़े से upset हो जाते हैं, और वैसी ही energies इस week आपके professional front में रह सकती हैं, और हो सकता है कि आप बहुत practical, बहुत realistic होके चीजों को deal करना चाह रहे हैं, नहीं कर पा रहे हैं, या फिर आप over practical हो रहे हैं, और फिर से कहूंगे materialistic tangible चीजों से related, वो एक outcome, वो एक result इस week आपको नहीं मिल रहा है, देखिए मैंने बहुत जोर देकर कहा इस week नहीं मिल रहा है, next week मिल सकता है, उससे next week मिल सकता है, तो इस week इनी सब चीजों क को low रखते हैं, थोड़ा ऐसा money पैसे को लेकर cautious रहते हैं, जहाँ पर जरूरी है वहीं खर्श करें और खर्श करने से पहले, या फिर किसी को payment देने से पहले एक बारी जरूर सोच लें, समझ लें, तो ये week आपका ठीक ठाक रहेगा, and personal front के लिए आप लगों clicking of pentacles reverse का card है, और दोनों ही cards reverse हैं, तो broader level के लिए overall ही हम देखें, इस weak money, पैसा, materialistic, tangible चीजों पर आपका ज्यादा focus रह रहा है, आप ज्यादा इन चीजों को prioritize कर रहे हैं, और हो सकता है आपका खर्चा ज्यादा हो रहा है, अब देखिए इस चीज से भी आप परेशान ना हो, क्योंकि ख मारा खर्चा नहीं होगा, तो फिर पैसा आएगा कैसे, यानि कि पैसे का आना जाना is a very normal situation, और जब आता है तो जाता भी है, लेकिन कहां जा रहा है, सही जगा पर जा रहा है, सही चीज के लिए खर्च कर रहे हैं, सही इंसान पर खर्च कर रहे हैं, इस पे थोड़ा सा और देना, इस week आपके लिए बहुत important रहेगा, यानि कि फिजूल खर्ची ना हो, या फिर आप किसी ऐसे इंसान की मदद ना कर दें, जो जिसको जरुरत ही नहीं है, या फिर कोई आपको manipulate करके आपसे पैसे ले रहा है, और दिखें, मैं ये नहीं है रही कि literally ऐसा होगा, य ये general reading है, बहुत सारे लोग देख रहे हैं, इनी सब चीजों को लेकर थोड़ा सा cautious रहने की जरुत है, क्योंकि या पे king of pentacles का card है, कुछ के लिए हो सकता है, कोई male figure या फिर कोई इनसान जिनकी masculine energies हैं, उनसे किसी भी तरीके की practical, realistic, या फिर money, पैसे से related, आप help, support चाहा रहे हो सकता है, कि इस week वो available नहीं है, या फिर आप दोनों के energies align नहीं है, whatever reason हो सकता है, but वो एक support मिलता हुआ नहीं दिख रहा है, and yes, आप over practical, over realistic हो सकते हैं, या फिर ऐसा होने की कोशिश कर रहे नहीं हो पा रहे हैं, तो बहुत great ये week नहीं जाता हुआ दिख रहा है, हालांकि क अधरत है, and in general या फिर guidance से आप लोगों के लिए waxing moon का card है, ये card कहता है the energy is gaining momentum, तो देखिए हमने दोनों ही fronts में देखा कि money पैसे से related चीजें बहुत great नहीं रह रही है, या फिर आपके हाथ से पैसा जा रहा है, उतना आ नहीं रहा है, लेकिन जो भी इस week हो रहा है, कहीं better direction में ही चीजों को लेकर जा रहा है, क्योंकि देखिए waxing moon का card increase की बात करता है, बढ़ोती की बात करता है, चीजों में growth होने की, progress होने की बात करता है, और कितनी बार ही होता है न, उस time हम नहीं चीजों को realize कर पाते हैं, हमें लगता है भई, ये तो बड़ी मुश्किल हो र रहा है, लेकिन हम दूर तक नहीं देख पा रहे होते हैं, वही चीजें कहीं हमें growth और progress की तरफ लेकर जा रहे होती हैं, और कहीं यही message आपको in general guidance का card दे रहा है, and astrology से आप लोगों के लिए cancer sign का card है, इसके हिसाब से white color इस week आप लोगों के लिए लगी रहेगा, and significant day आप के लिए होगा Monday, तो ये था, city day days आप लोगों के लिए coming week का साथा है, ग्राशी फल, और नीचे मुझे comment section पर जरूर बताएं कि यह कितना आपके साथ resonate किया, कितना आप connect कर पाए, तो चलिए का प्रिकॉंस आप लोगों के लिए देखें कि coming week क्या लेकर आ रहा है, क्या energies है तो professional front के लिए आप लोगों के लिए card है judgment reverse, और ये card कहता है कि इस week थोड़ा सा specifically अपने professional front में आप stuck महसूस कर सकते हैं, अब देखिए ये general reading है, ये stuck energy सब के लिए differ करेंगी, ये card कहीं ending और beginning की बात करता है, एक fresh start की बात करता है, तो हो सकता है कि professional front के किसी area में या फिर in general ह कुछ चीजों को close करके, कुछ चीजों को end करके नए तरीके से आप चीजों को करना चाह रहे हैं, अब देखिए यहाँ पर इसका मतलब ये नहीं है कि सब लोग अपनी जो भी job है, यहाँ पर जो भी business है, उसको end करके नया business शुरू करना चाह रहे हैं, होता है ना काम करने क तरीका हमें लगता है कि ये ठीक नहीं है उसको end करके नए तरीके से हम चीजों को करना चाहा रहे होते हैं यानि कि जो भी आप करते हैं अपने professional front में उसमें छोटे-मोटे changes लाना चाहा रहे हैं या फिर fresh तरीके से किसी चीज को करना चाहा रहे हैं और उसी से ही related issues मसले हो रह यानि कि आप उस तरीके से नहीं एक नहीं beginning कर पा रहे हैं इस तरीके से आप चाहा रहे हैं ये कार्ड कहीं decision choice की भी बात करता है तो हो सकता है कि कुछ decisions, कुछ choices आपको करनी है और कहीं आप बहुत जादा critical बहुत जादा judgmental हो रहे हैं बहुत logical बहुत analytical हो रहे हैं और इसी लिए वो decision वो choice आप नहीं ले पा रहे हैं तो यहाँ पर मैं आपको यही कहूंगी कि balance इनी energies में जरूर लेकर आएं देखिए थोड़ा सा critical थोड़ा सा judgmental हो अच्छी जरूरी भी होता है लेकिन जब over critical हम हो जाते हैं तो हमें सिर्फ गलती चीज़ें दिखती हैं हम अच्छी चीज़ों को देखी नहीं पाते हैं हमें दोनों अच्छी और बुरी चीज़ों को साथ में लेकर चलना चाहिए और उसके हिसाब से फिर हमें decision और choice लेनी चाहिए तो मैं आपको यही कहूंगी कि जो भी चीज़ को लेकर आप decision choice लेना चाहा रहे हैं उसके pros and cons को अच्छे से way करें लेकिन over critical over judgmental ना हो and कैसे आप जो भी चीज़ है जिसको end करना चाहा रहे हैं उसको end करके एक नहीं beginning कर सकते हैं उस पे आप जरूर focus करें फिर से ए बहुत ही छोटी-्गोटी चीज़ें हो सकती हैं हो सकता है बहुत time से किसी project पे किसी चीज़ पर आप काम कर रहे हैं और आपको लग रहा है बस अ技 एंड हो नया project में मिले कुछ के लिए हो सकता है कि एक ही तरीके से आप काम करते जा रहे हैं आपको व रिजल्ट नहीं रहा लेकिन कहीं ending, beginning से related issues मसले छोटे मोटे रह सकते हैं and personal front के लिए आप लोगों के लिए page of pentacles reverse का card है सबसे पहली चीज pentacles का card है, reverse है तो हो सकता है कि money या फिर पैसा आपके हाथ से जा रहा है और दिखिए जरूरी नहीं है कि negative तरीके से जा रहा है simply कुछ के लिए हो सकते हैं आप जादा खर्चा कर रहे हैं क्योंकि ये page का card है तो हो सकता है कि immature तरीके से आप अपने money को खर्श कर रहे हैं थोड़ा सा इस week maturity के साथ चीजों को deal करने की जरत है जो भी आप कर रहे हैं आप जब तक sure नहीं है उसको ना करें या फिर मैं इसा भी कहूंगी कि कोई बड़ा decision बड़ी choice अगर आपको लेनी है कोई बड़ा खर्चा करना है या बड़ा action initiative आप लेना चाहा रहे हैं तो किसी experiential इंसान से जरूर बात कर लें जिनको आप trust करते हैं जिन पे आपको faith है उनसे जरूर discuss कर लें और दूसरी चीज ये card कहता है कि किसी message, phone call, email का अगर आववेट कर रहे हैं तो इस week थोड़ा सा delay हो सकता है और अगर मिल भी गया तो कहीं उस तरीके की एक satisfaction joy आपको नहीं दे रहा है तो all in all दिखिए ठीक था कि ये week रहता हुआ दिख रहा है ज़्यादा बातचीत हो रही है या फिर Capricorns आपकी ही mature energies है तो जो भी आप कर रहे हैं उसमें maturity आप इस week ज़रूर रखें इसका आप खास खयाल रखें and in general या फिर guidance से आप लोगों के लिए mutable moon का card है ये card कहता है nothing is yet set in the stone very clear message है कि कोई भी चीज पत्थर पे नहीं लिखी हुई यानि कि कोई भी चीज 100% होगी ही होगी इसकी कोई भी surety नहीं होती है और यहाँ आपे देखिए कुछ लोगों के लिए positive भी हो सकता है कुछ के लिए negative भी हो सकता है यानि कि अगर आप किसी चीज को लेकर बहुत effort कर रहे हैं और आपको बहुत एक excitement हो रही है कि इसका एक positive outcome तो आपको मिली जाएगा आप बहुत sure हो रहे हैं 100% आपको लग रहा है कि भी ये काम आपका हो जाएगा तो उस सेनारियो में ये card कहता है कि कुछ भी अभी sure नहीं है कुछ भी अभी पका नहीं है कुछ भी हो सकता है similarly अगर किसी चीज को लेकर बहुत negative हो रहे हैं negative thoughts चल रहे हैं उस सेनारियो में ये card का message आपके लिए काफी positive है कि जितना आप negative सोच रहे हैं उतना नहीं होगा again मैं कहूंगी जो भी आप सोच रहे हैं उसके होने के कोई खास chances नहीं है क्योंकि कुछ भी अभी sure नहीं है एक तरीके से ये इस card का message है and astrology से आप लोगों के लिए Sagittarius sign का card है इसके हिसाब से all shades of yellow आप लोगों के लिए लगी रहेंगे and significant day आप लोगों के लिए होगा Thursday तो ये था Capricorns आप लोगों के लिए coming week का सापता है एक राशी फल और नीचे मुझे comment section पे ज़रूर बताएं कि ये कितना आपके साथ resonate किया कितना आप connect कर पाए तो चलिए एक वेरियस आप लोगों के लिए देखें कि की बात करता है किसी suffocating situation से बाहर निकलने की बात करता है sudden changes की बात करता है और कुछ ऐसा ही इस week specifically आपके professional front में रहतावा दिख रहा है अब दिखे बहुत great energies नहीं हैं और इस चीज़ को सुनके आप beyond the point परिशान ना हों क्योंकि आपकी पूरी जिंदगी की reading नहीं है यह सिरफ और सिरफ इस week की reading है नया week नही energies लेकर आएगा और कैसे इस week को आप बहतर कर सकते हैं उस पे आप focus करें और weekly reading में बहुत बड़ी चीज़ें भी नहीं होती है इका दुका लोगों की बात अलग है overall के लिए दिखिए वो एक सुकून वो एक peace of mind हो सकता है कि इस week आप ना महसूस करें reason सब के लिए refer करेंगे जैसे कि अभी मैंने आपको बताया कुछ के लिए किसी भी छोटी मोटी situation में या फिर बड़ी situation में sudden changes रह सकते हैं जो कि आप accept नहीं कर पा रहे हैं जो कि इनों आप इतने comfortable नहीं हैं कुछ के लिए हो सकता है कि suddenly किसी चीज में से बाहर निकल रहे हैं अब यहाँ पे दिखिए कुछ के लिए mentally emotionally भी भाहर निकलना हो सकता है यानि कि किसी चीज में आप stuck थे अठके हुए थे इस week आप suddenly again मैं कहूंगी उसी mental situation में से बाहर निकल रहे हैं बाहर निकलने के बाद जरूर आपको भैतर लगेगा लेकिन बाहर निकलने का process आपको थोड़ा सा परिशान कर सकता है कुछ के लिए हो सकता है किसी team, किसी project से आप यहां तो बाहर निकलना चाहा रहे हैं या फिर निकल रहे हैं या situation, circumstances ऐसी है जहां पर आपको ऐसे लग रहा है कहीं आप बाहर न निकल जाएं इस project, इस team या फिर किसी भी चीज से तो देखिए जो भी चीजे मेरे mind में आई मैंने आपको बताया इसी तरीके के scenarios, इसी तरीके की situations रह सकती है और guidance इस card की वज़े इस card की तरफ से यही होगी कि आप peace of mind कैसे maintain कर सकते हैं उस पे focus करें बहुत aggressive ना हो या फिर मैं कहूंगी जोश में, aggression में कोई बड़ा decision, कोई बड़ी choice इस week ना लें and personal front के लिए आप लोगों के लिए the magician reverse का card है और देखिए, magician का card कहीं चीज़ों को manipulate करने की बात करता है diplomatically चीज़ों को deal करने की बात करता है एक बहुत clever, एक बहुत cunning energies की भी बात करता है कुछ Aquarius के ऐसी energies हो सकती है कुछ Aquarius के personal front में कोई इनसान हो सकते हैं उनकी ऐसी energies हो सकती है दोनों ही सिनारियों में देखिए motive, मकसद, intentions अगर ठीक हैं तो कोई बात नहीं लेकिन अगर आपको थोड़ा सा भी लगे कि आप manipulative हो रहे हैं in the process आपके intentions ठीक नहीं है जरूर इस चीज़ को check करके correct करें क्योंकि देखिए ऐसी energies हमें बहुत short term gain देती हैं long term में हम परेशान होते हैं और अगर आपको लगे कि कोई इनसान है जो manipulate कर रहे हैं बहुत diplomatically आपके साथ deal कर रहे हैं बहुत cunningly, बहुत clever तरीके से आपके साथ again मैं कहूंगी dealings कर रहे हैं तो आप बहुत cautious रहें बहुत conscious रहें मैं ऐसा भी कह सकती हूँ कि आप complete trust, complete faith इस week किसी पे भी ना करें और कुछ के लिए यह भी हो सकता है कि या तो आप over confident किसी चीज को लेकर हो रहे हैं या under confident हो रहे हैं एक balance तरीके वाला confidence चीजों को करने का नहीं इस week रहतावा दिख रहा है और अगर ऐसा भी पाएं तो जरूर इस चीज को चेक करके correct करें दिखे मुझे याद आगया Shakespeare का एक play है Macbeth उसमें बहुत clearly उन्होंने लिखा है over confidence leads to destruction तो जब हम over confident हो जाते हैं चीजों को लेकर बहुत casually हर चीज को लेने लगते हैं वो कोई relationship हो सकता है कोई situation हो सकती है कोई काम हो सकता है तो फिर हम परेशान होते हैं similarly under confident होते हैं action initiatives ही नहीं लेते हैं तो भी परेशान होते हैं तो एक balance तरीके से confidence रखें जो भी action initiatives required है अपने goal मकसद को पाने के लिए उससे related भी एक balance तरीके से action initiative ज़रूर लें and in general या फिर guidance से आप लोगों के लिए new moon का card है और ये card कहता है new start is coming तो देखिए ये दोनों में से किसी भी front के लिए हो सकता है लेकिन professional front के लिए ज़ादा रहता हुआ दिख रहा है और कितनी बरी क्या होता है suddenly हम किसी चीज में से बाहर निकल जाते है उस time हमें थोड़ा सा अफसोस होता है हम थोड़ा से परेशान होते है अब यहाँ पे दिखिए मैं ये नहीं कह रही हूँ कि literally कुछ ऐसा हो रहा है और थोड़े time बाद हमें realize होता है कि कितना अच्छा हुआ हम उस situation में से निकल गए क्योंकि वो situation हमें परेशान कर रहे थे और हम उसे देख नहीं पा रहे थे तो यहाँ पे दिखिया new start is coming का card सबसे पहली चीज guidance के हिसाब से देखिए तो आपको message देता है कि जितनी जल्दी आप पुरानी चीज़ों को let go करेंगे नई चीज़ों को welcome करेंगे उतनी ही जल्दी आप अपनी life में चीज़ों को बहतर करेंगे और कुछ के लिए direct message हो सकता है कि एक fresh beginning किसी भी life के area में इस week हो रही है या फिर उसी से ही related एक शरुवात इस week हो रही है and astrology से आप लुगों के लिए mercury ग्रह का card है इसके इसाब से all shades of green इस week आप लुगों के लिए लखी रहेंगे and significant day आप लुगों के लिए होगा witness day तो ये था एक videos आप लुगों के लिए coming week का सापता ही ग्राशी फल और नीचे मुझे comment section पर जरूर बताएं कि ये कितना आपके साथ resonate किया कितना आप connect कर पाए चलिए बाइसेज आप लुगों के लिए देखें कि coming week क्या लेकर आ रहा है क्या energies है तो professional front के लिए आप लुगों के लिए card है king of swords king of swords का card tarot में power position authority की बात करता है बहुत clarity के साथ चीजों को deal करने की बात करता है in fact मैं कहूंगी बहुत logically बहुत mind से भी चीजों को deal करने की बात करता है और कुछ ऐसा ही इस week specifically आपके professional front के लिए रहता हुआ दिख रहा है अब दिखिए general leading है थोड़ा थोड़ा सब के लिए differ करेगा कुछ के लिए हो सकता है power position authority अपने professional front में आप इस week बहुत जादा चाहा रहे है कुछ के लिए हो सकता है power position authority किसी भी level पे किसी भी तरीके से आपको मिल रही है और कुछ के लिए हो सकता है कि किसी authoritative figure से आपकी ज़ादा interaction हो रही है ज़ादा बात्चीत हो रही है आप connect करना चाहा रहे हैं या फिर कर रहे हैं और दिखे ये authoritative figure कोई भी हो सकती है, फिर से कहूंगे सब के लिए differ करेगा, लेकिन government politics से जादा कुछ लोगों के लिए हैं, काफी सारे लोगों के लिए होती भी दिख रही हैं, और दूसरी चीज मैंने आपको बताया, बहुत mind से बहुत logically आप चीजों को deal कर रहे हैं, थोड इसे लिए stance लेने की जरत है, तो वो भी आप लेते हुए दिख रहे हैं, या मैं ऐसा भी कह सकते हूं, एक fighting spirit आप रखते हुए दिख रहे हैं, all in all ये week काफी अच्छा रहता हुआ दिख रहा है, क्योंकि ये king का card है, तो कुछ के लिए हो सकता है, कोई male figure है, उनकी तरफ से काफी supportive, काफी cooperative energies हैं, फिर से दिखे, ये male figure कोई भी हो सकते हैं, कुछ के लिए literally government politics से related रह सकते हैं, और इस week money, पैसा, materialistic, tangible चीज़ों से जादा power position, authority से related चीज़ें बहतर रहते भी दिख रही हैं, अब मैं ये नहीं कह रही कि money, पैसे से related चीज़ें अच्छी नहीं ये नहीं कहा, इस से बहतर power position, authority से related चीज़ें रहती भी दिख रही हैं, और personal front के लिए आप लगों के लिए temperance reverse का card है, ये card कहता है, या तो इस week आप कोई चीज़ जरुरत से जादा कर रहे हैं, या फिर जरुरत से कम कर रहे हैं, अब देखिए, जनरल reading है, फिर से कहूंग जरुरत से कहता है, over eating, drinking, merry making रहे हैं, और कुछ के लिए हो सकता है, ये ही चीज़ें के लिए आप बिलकुल भी action initiatives नहीं ले रहे हैं, यानि कि आप you know, या तो over कोई चीज़ कर रहे हैं, या फिर under कर रहे हैं, बिलकुल भी आप किसी भी चीज़ में involved नहीं हो रहे हैं, बिल अभी भी कोई भी चीज, जितनी भी अच्छी हो, हम जरुरत से जादा करते हैं, तो भी परेशान होते हैं, और अगर बिलकुल भी नहीं करते हैं, वो चाहें फन मजा मस्ती हो, चाहें आपका work हो, तो भी हम परेशान होते हैं, तो एक balance लाने की जरुरत है, कुछ के लिए ह हो सकता है कि बहुत इस वीक आपको ऐसे लग रहा है, पीस ओफ माइंड मेंटेन करना है, जो भी हो, चलेगा, लेकिन अपने सुकून को नहीं खराब होने देना है, और आप कोशिश तो कर रहे हैं, लेकिन उस तरीके से इसी चीज में कामयाब नहीं हो पा रहे हैं, यानि क उनका उतना पीस ओफ माइंड आप नहीं मेंटेन कर पा रहे हैं, और ये कार्ट कहीं अपने डिजायड आउटकम को पाने के लिए, डिफरेंट डिफरेंट चीजों को कमबाइन करने की, डिफरेंट डिफरेंट चीजों को एक्सपरिमेंट करने की भी बात करता है, और कु के लिए कहीं उन चीजों से आप अपने desired outcome को इस वीक नहीं पा पारे हैं देगिन बहुत जोर देकर कहा हो सकता है next week आप आले उससे next week आप आले लेकिन इस week आपको वह desired outcome या desired result नहीं मिलता हुआ दिख रहा है जो भी effort ना करें क्योंकि देखिए हमने देखा personal friend में यहां तो आप कोई चीज too much कर रहे हैं तो यहां पर देखिए जो भी लोग too much effort कर रहे हैं किसी भी चीज को पाने के लिए यहां फिर कोई भी again चीज हो सकती है तो यहां पर आपको guidance का card बहुत ही clearly कहता है थोड़ा सा relax करें थोड़ा सा chill out करें और बहुत अपने आपको bother ना करें बहुत अपने आपको परेशान किसी भी चीज के लिए ना करें in fact देखिए nutshell में मैं आपको यही कहूंगी थोड़ा सा relax थोड़ा सा rest इस week आप जरूर करें and astrology blue हो गया and significant day आप लोगों के लिए होगा Thursday तो यह था आप आइसेज आप लोगों के लिए coming week का सापता ही क्राशी फल और नीचे मुझे comment section में ज़रूर बताएं कि यह कितना आपके साथ resonate किया, कितना आप connect कर पाए